पास दस्तावेज मौझूद है तो टेंपरिंग का कोई मतलब नहीं बनता अगर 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 इतने दिनों तक जो है आप इनको इनकासेशनिस में रखे हैं इनको जेल में रखा है और यह जो है बेल के प्रिंसिपल के खिलाफ है चाहे वो एडी का केस हो चाहे सेक्शन फॉर् वो जो कार्डिनल रूल है बेल का वो जो है वो लागू होता है और इस बात को ध्यान में रखते हुए कि अल्रेडी जो है 17 महीने का जो है जेल अल्रेडी मनिश सुषोदिया जी काच चुके हैं तो सुप्रिम कोट ने एडी के तमाम दलीले को खारिज करते हुए मनिश सु सुप्रिम कोट ने ये भी कहा कि 463 गवाँ हैं और लगभग साथ हजार पेजेज की जो है जस्तावेज हैं तो इसमें ट्राइल अभी जो है खत नहीं हो सकता इन सभी चीजों को ध्यान में रखते हुए मनिश सुषोदिया जी ने ट्राइल को डिले किया है उसको खारिज क लगए और ये भी आज सुप्रिम कोट ने बहुत एहम बात कहीं है कि बेल के मामले में ट्राइल को और ह्योट को थोड़ा सिंसेटिव होना चाहिए ताकि जो है सुप्रिम कोट में इतनी सारी बेल पेटिशन ना आ ये भी मनिश्य शोधिया जी के बेल आइडर में सुप्र तक दियान रखें और बेल जो है वो सुप्रिम कोड तक ट्रैवल ना करें इस पर भी जो है वह धियान रखें इसको देखते भी लगता है कि यह लैंड मार्ट जज्मेंट है यह पिछले 17 महिने से जिस तरीके से ED और CBI ने मनिश शुशोदिया जी को जेल में रखा हुआ था, वो तमाम जो जनलोई दलीलों पे जो है उनको जो है जेल में डाला हुआ था, आज वो सारी धरासाई हुई, पहला कि सुप्रिम कोर्ट ने ये कहा कि जो ED ने बयान दिया है कि ये ट्राइल कंक्लूड हो यूपी की हख अबर देखने और उनसे अपडेट रहने के लिए हमारे चैनल श्रेश्ट यूपी को सब्सक्राइब और लाइक करें, साथी बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे हमारे हर वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचती रहें